हेलो गाईज, वेलकम टू जावा टूटरल स्रीज, गाईज आज इस लेक्चर के इंसाइट जावा में हम फ्लोट टू स्टिंग कनवर्जन के उपर डिसकस करेंगे, इस टोपिक को बेटर तरीके से समझाने के लिए हम आपको एक प्रोग्राम बना कर समझाएंगे, तो फ्लोट टू स्टिंग कनवर्जन एक ऐसा प्रोसेस है, जिसमें हम फ्लोट वेल्यू को स्टिंग में कनवर्ट करते हैं, फ्लोट टू स्टिंग कनवर्जन के लिए जावा के पास टू मेथर्स अवेलेबल हैं, पहला होता है वेल्यू अप मेथर्स जो की स्टिंग नेम की क में convert करना चाहते हैं तो float को string में convert करने के दो methods available होते हैं Java के पास दोनों methods का use हम step by step यहाँ पर करेंगे पहले हम value of method का use करेंगे जो की string class के insight है तो हम यहाँ पर string name की class से value of method को call करेंगे और यहाँ पर argument में हम इस xname की variable को pass कर देंगे इसके पास float value है यह value of method इस float value को string में convert कर देगा जिसे हम yname की variable में assign कर देंगे और इसका type हम रखेंगे string अब हम print करवाना चाहते हैं print करवाने के लिए हम यहाँ पर system.out.println statement use करेंगे यहाँ पर हम इस yname की variable को pass कर देंगे क्योंकि इसके inside string value है हम run करके check करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं 12.2 जो की अब एक string value है पता करने के लिए हम यहाँ पर एक नया value 8 करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर नया value हम 1.2 लेंगे float के लिए पीछे f लिखा जाता है यह बाद आपको पता होना चाहिए नहीं है तो मैं बता रहा हूँ आपको कि float के लिए पीछे f लिखा जाता है ठीक है यहाँ पर अगर y के inside string value है तो addition ना होते वे क्या होगा confirmation होगा मैं रन करके बताता हूँ आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं 12.2 के साथ 1.2 का confirmation हुआ है इसका मतलब यह है कि y में जो value है वो एक string value है अगर यहाँ पर मैं x variable को रखता हूँ जिसके inside float value है तो अब यहाँ पर confirmation ना होते हुए क्या होगा addition होगा और नया value बनेगा 13.4 इस तरीके से तो यहाँ पर हमने पेला method देख लिया है जिसकी help से हमने float value को string में convert कर दिया है अब दूसरा जो method होता है वो होता है to string method जो कि float name की class के insight होता है तो हम यहाँ पर float name की class से to string name की method को call करेंगे और जो argument है उसमें x name के variable को pass कर देंगे इस तरीके से तो यहाँ पर यह भी इस float value को string में convert कर देगा और जब हम यहाँ पर 1.2 को इसके साथ 8 करेंगे तो addition नहों होते हुए क्या होगा confirmation होगा मैं run करके बताता हूँ आपको इस तरीके से तो dear friends आज के इस lecture में हमने discuss किया float to string conversion के उपर I hope कि आपको lecture बहुत अच्छे समझ में आया होगा मिलते है next lecture में तब तक के लिए बाई बाई